तो फ्रेंड्स आइए आप सब भी हमारे साथ ट्रेन का सफ़र कीजिए। और ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ है कि ये मोदाहा जाते हुए इतना ज़्यादा चहक रही थी कि इसने हमें अपने चहकने की वजह से गलत साबित कर दिया। हाँ देखिए, ये तो मुझे लग रहा था कि ये वहाँ जाएगी, हो सकता है, लेकिन पहले मुझे ये लग रहा था कि जितनी ज़्यादा खुश है ना ये, तो मुझे लग रहा था ये पहले वाया भोपाल होते हुए जाएगी, क्योंकि मैंने इसको देखा था बात करते हुए, तो 99% तो यही लग रहा था कि ये वाया होते हुए जाएगी, लेकिन ये नहीं पता था कि ये डायरेक्ट जाएगी। अब जाने का रीज़न भी है, पहले तो बताया ही नहीं, एक दफ़ा भी मेंशन किया कि इनकी दादी एक्सपायर हो गई है, खबर तक नहीं दी, दूसरों से ही पता चला है, लेकिन अचानक से चालीसवां होने लगा। जिनकी मरने की खबर नहीं दी उनके चालीसवें की भी खबर दे रही है ये Chalu Appi। देख रहे हो ना कितने फेक और कितने हिपोक्रेट लोग हैं ये। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। और हमें बता दिया है ट्रेन में बैठ के और फ़नी बाबू के होश उड़े पड़े हैं, क्योंकि फ़नी बाबू का फ़ोन खो गया। और वो भी कौन सा फ़ोन? यस, फोल्ड वाला फ़ोन, सैमसंग का जो फोल्ड वाला फ़ोन आता है ना, वो वाला, जो कि Chalu Appi ने बकरा ईद के टाइम पर जो सरप्राइज़ प्लान कर रही थी उस दौरान, अब क्योंकि इसने इतना बड़ा जो कांड किया था, उस कांड की वजह से बेचारी, ओ my God, बेचारी पुअर लड़की कि वो अपना व्लॉग भी नहीं डाल पाई, अपना कंटेंट भी नहीं डाल पाई। और क्या कह रही थी, झूठ तो देखो फिर से JHUTH pakda gaya। क्या कह रही थी, हमने कोई व्लॉग शूट नहीं करा, मन अच्छा नहीं था, तबीयत अच्छी नहीं थी चालू की, इसलिए हमने दो तीन दिन तक कुछ भी शूट नहीं करा। जो फ़नी भी कह रहा था और चालू भी कह रही थी जब इनका व्लॉग आया था और ये बीच पर गए थे, आया ना, कितने झूठे हैं, आ गई ना समझ में। इन लोगों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं किया जा सकता, एक नंबर के झूठे लोग हैं। मुझे लग रहा है पूरा घर ही झूठा है। तो फ्रेंड मेरा फ़ोन खो गया था, मैं तो परेशान हो गया था। फिर वो गाड़ी में नीचे कहीं दबा हुआ मिला, मतलब वो फोल्ड वाला फ़ोन, इसको इतना होश नहीं था, इतना पैसा बरस रहा है कि इनको फोल्ड वाला फ़ोन जो इतना महंगा कॉस्टली आता है उस फ़ोन की कोई वैल्यू नहीं है। और इससे पहले जो इसको वो वाला दिलवाया था, आईफोन दिलवाया था, आईफोन 15, उसका क्या हुआ? मतलब कहने का यह है कि इससे पहले एक फोल्ड वाला फ़ोन दिलवाया था, अब एक और फोल्ड वाला फ़ोन दिलवा दिया और उसके बीच में एक आईफोन 15 भी दिलवा दिया है। भाई फ़नी बाबू क्या चक्कर है, कितने फ़ोन लेने हैं, दुकान खोलनी है क्या फ़ोनों की? इतना फ्रॉडगिरी करते हो क्या, फ़ोनों की इतनी ज़रूरत होती है? हाँ हाँ, हो सकता है एक अब रेस्टोरेंट के नाम का बना दिया हो, क्योंकि नंबर लिया होगा, ऑर्डर बज रहे होंगे, तो ये सोच कर कहा होगा कि एक रेस्टोरेंट के नाम का फ़ोन हो गया, एक मैं तुम्हारे लिए व्लॉग शूट करके देता हूँ, एक मेरा पर्सनल फ़ोन हो गया। वाह फ़नी बाबू बढ़िया है, Chalu Appi की कमाई और तुम्हारी मलाई। तो अब हम रिचुअल कर रहे हैं भाई ट्रेन में बैठ के, क्योंकि हम जब भी आते हैं ना तो हम हमेशा खाने का सामान खरीदते हैं, और फिर भी देखो इस वाले बैग में हम भर कर लेकर आए हैं। और जब वो बैग खोला था ना, उसमें डिस्पोजेबल बर्तन, खाकरा, बटर, चाय, कप, ग्लास, डिस्पोजेबल बर्तन, सब सामान भर के लेकर आई है। वाह Chalu Appi, अब पूरी मंडली जा रही है तो ग्रोसरी साथ में कैरी कर रही हो, वाह। अब लेकर आए हैं इतना सारा सामान, लेकिन फिर भी शौक है तो फिर भी थोड़ा सा अपनी पसंद का सामान लेकर आए। क्या लेकर आए हो? चिप्स। जब खाने पीने का सामान ऑलरेडी लेकर आए थे, जैसे खाकरा हमने देखा है और वो और भी कई सारी चीज़ें वो बता रही है, फिर भी उसके बाद भी इनको चिप्स खरीदनी है। छोटे छोटे बच्चे तो हो नहीं, काफ़ी अच्छे खासे समझदार हो, और तुम तो वैसे भी हेल्थ कॉन्शियस बन रहे हो ना, जिम वगैरह करने लगे हो। हम्म जनाब टू पॉइंट ओ, तुम भी अपने लिए क्या लेकर आई हो? माजा और वेज पाव। अच्छा भाई, और जो बैग लेकर आई हो तुम, बैग में क्या लेकर आई? जल्दी दो, जल्दी दो, मुझे भूख लगी है, जल्दी दो। भाई वो तो ऐसा लग रहा है कि जैसे वो तुम्हारी या तो नौकरानी है या तुम्हारी मम्मी की जगह उसने ले लिया है, कि जैसे मम्मी से बच्चे मांगते हैं ना, वैसे ही अपनी मम्मी के होते हुए पिज़्ज़ा निकाल के देगी चौंतीस पैंतीस साल की औरत को। अम्मी आपने भी नहीं खाया? क्यों, तुम कहीं और से आ रही हो और अम्मी कहीं और से आ रही हो, तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारी अम्मी ने खाया है कि नहीं खाया। अम्मी की भी इंटरमिटेंट फास्टिंग हो गई है, सोलह घंटे से कुछ नहीं खाया है। नहीं खाया तो अपने आलस में नहीं खाया है, क्योंकि बनाया नहीं है इसलिए। चाय भी घर से आई है, चाय है, पाव है, कप है, बटर है, और वो बन में लगाने के लिए बटर भी लेकर आई है साथ में। ऑलरेडी देखोगे तो चिप्स और नमकीन के पैकेट भी बैग में दिखाई दे रहे हैं, उसके बावजूद भी जनाब टू पॉइंट ओ खरीद कर लेकर आए हैं। वाह वाह वाह। बटर नहीं खाना, बस हमें चाय बिस्किट दे दो, वो सिर्फ दिखाने के लिए। और जैसे कैमरा ऑफ होगा सबसे पहले कहेगी मेरे बन पे बटर लगा के दे दो पिज्जा। आज फैमिली के साथ आए हैं ना तो बात ही अलग है, घर की चाय भी मिल रही है, रौनक भी हो रही है। और हाँ, ट्रेन में मेरा बहुत सारा कंटेंट भी शूट हो रहा है। अदरवाइज तो जब मैं फ़नी के साथ आती थी ना, फ़नी तो बहुत ज़्यादा बोरिंग है, मुझे कंटेंट देता ही नहीं था। इसलिए जब भी हम आते थे ना, सिर्फ ट्रेन में चढ़ते हुए और ट्रेन से सुबह उतरते हुए, सिर्फ यही शूट होता था, बाकी कुछ शूट नहीं होता था, क्योंकि फ़नी मुझे कंटेंट शूट करने ही नहीं देता। क्योंकि फ़नी का सिर्फ नाम फ़नी है, लेकिन असलियत में उसमें फ़नी जैसी कोई चीज़ नहीं है जिसको रिकॉर्ड करके मैं आपको दिखा सकूं और आपको एंटरटेन कर सकूं। ये देखो घर की काली चाय बिना शक्कर की, बिना शक्कर की है क्या? कितना गंदा सा मुंह बना रहा था। क्यों भाई, अभी तो तुमने ये कहा था ना मीठा छोड़ेंगे, तो अब क्या गई तुमने तो अपने Chalu के ऊपर हाथ रख के कसम भी खाई थी। क्या बात है फ़नी बाबू, भूल गए? इसीलिए तो मैं कहता हूँ बड़ी बड़ी बातें नहीं करनी चाहिए। जैसे तुम अभी कहती अब हम यहाँ की चाय नहीं पियेंगे, आखिरकार पीनी पड़ गई ना, क्योंकि शुगर नहीं लेकर आई है और शुगर फ्री भी नहीं लेकर आई है। अब बिल्कुल फीकी चाय बिल्कुल पी नहीं जा रही है। और फ़नी बाबू तो फ़नी बाबू है भाई, जो कसम धर्म ली है वो तो Chalu ने ली है, और फिर दूसरा झूठी तो Chalu कहलाएगी अगर वो अपनी कसम तोड़ देगी। फ़नी को तो खैर क्या ही फ़र्क पड़ता है। तो मैं तो मीठी चाय पीऊँगा जो मुझे ट्रेन से मिलेगी। अब तो मैं शक्कर मंगानी पड़ेगी। वैसे हम नहीं पीते शक्कर, इतने साल से तुम मुझे जान नहीं पाए। नहीं, तुम्हारी पोल खोल रहा है वो बैठ के कि तुम कैमरे पे कुछ और बोलती हो और असल में कुछ और हो, क्योंकि उसको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि तुम शक्कर डालकर चाय पीती हो, मीठी चाय पीती हो और पब्लिक को दिखाती हो कि हम मीठा नहीं पी रहे हैं, लस्सी हमारी फीकी है फ्रेंड्स, चाय हमारी फीकी है फ्रेंड्स। झूठी एक नंबर की। जब वो बोल रही थी ना आप इतने सालों में हमें जान नहीं पाए, तो वो ये हैरान हो रहा है, यार ये औरत पागल हो गई है क्या, मेरे को बेवकूफ़ बना रही है या खुद बेवकूफ़ है। फिर उसको रियलाइज़ हुआ, अरे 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 हाँ व्लॉग शूट हो रहा है।
एकदम से एक्सप्रेशन चेंज हुए फनी बाबू के। और फिर बाद में बात पलट के कहा, नहीं मैं आपके लिए नहीं कह रहा था, मैं बाकी लोगों के लिए कह रहा था। क्या मोदाहा जाने की ज़्यादा खुशी हो रही है? क्यों ना होगी भाई, तुम्हें जब अपनी मम्मी के पास रहने की इतनी ज़्यादा खुशी होती है तो उसको अपनी मम्मी के पास जाने की खुशी क्यों नहीं होगी? हाँ वो एक अलग बात है कि उसको यहाँ पे रहना पड़ रहा है तुम्हारे पैसों के लालच में, लेकिन जब जब उसे अपनी माँ के पास जाने का मौका मिलेगा तो खुशी क्यों नहीं होगी भाई? इतनी चालाक है, अभी अभी पिज़्ज़ा ने उसको बटर लगा के बन दिया है, मस्का बन जिसको बोलते हैं, ले लिया उसको, पकड़ लिया। और देखो फनी के हाथ में तो चाय है नहीं ना, वो चाय पी रहा, चाय नहीं पी रहा तो वो बन भी नहीं खाएगा। उसको पकड़ के बैठ गई और एक टेबल पे यानी कि एक बेंच पे यहाँ पे पिज़्ज़ा बैठी है, Chalu बैठी है और फनी बैठा है। लेकिन जैसे उसने हाथ में पकड़ा, कट्टू वो सीन कट मार दिया। अरे अभी अभी तो मैंने बोला था हम ब्रेड बटर नहीं खाएंगे, हम बन और बटर नहीं खाएंगे, तो खुद अपनी बातों में फंस गई और उसको ट्रिम कर दिया पार्ट को। देखो भाई देखो, एक स्क्रीनशॉट लगाया है, चाय तो फनी पी नहीं रहा है तो वो क्या करेगा, ब्रेड बटर का, इसका बन का जो बन होते हैं ना चेरी लगे हुए, वो बटर लगाकर बहुत अच्छे लगते हैं। और Chalu Appi ये पूरा का पूरा अपना इतना प्यार से घर से लाया हुआ, इतना क्रेविंग करता हुआ बन छोड़ दे भला चाय के साथ खाने के लिए, ना पॉसिबल नहीं है। और झूठी तो इतने एक नंबर की है ना, बात बात पे फटाक से झूठ बोल जाती है। अब रेलवे वालों के पता नहीं क्या भाई नए चोचले हैं, या वो सबको देते फिर रहे हैं पूरे सेकंड एसी फर्स्ट एसी वालों को, या सिर्फ इनको ही दिया है। ये देख करके ये मोदाहा टू मुंबई, मोदाहा टू मुंबई कर करके इन्होंने हमारी ट्रेन को फेमस कर दिया है, तो भाई वो सबको एक एक रोज़ दे रहे हैं। ये फर्स्ट टाइम दिया है, हम इतने दिन से ट्रैवल कर रहे हैं क्योंकि अम्मी आई है ना, स्पेशल गेस्ट आए हैं। अब जो शाम को स्नैक्स मिलता है उसके लिए टेबल सज चुकी है, अब आएगा खाना। तो कहती है पिज़्ज़ा खाना नहीं नाश्ता। अच्छा भाई अब ये अभी जो खा के बैठे थे वो क्या था, अब नाश्ता भी खाएंगे, मतलब जो खा चुके बन वगैरह वो तो खा चुके हैं, अब यहाँ का नाश्ता भी खाएंगे क्योंकि टिकट में इंक्लूड होता है, फिर खाना भी खाएंगे, फिर अपना भी सामान लेकर आए हैं जो बैग में भरा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी ट्रेन से ख़रीदना है। देखा, इसलिए कहते हैं अंधा पैसा अंधा खर्चा। और दोनों माँ बेटी ने भाई उस लड़की को क्या काम वाली समझ रखा है, हेल्पर समझ रखा है, उसको क्या समझ रखा है, उसी से सारे काम करा दिया। अरे खुद बैठना बैग में से निकाल निकाल के दे सामान सबको, जैसे फनी के लिए करती है वैसे ही अपने लिए भी कर, बाकी सबके लिए भी कर। उसी से सीट के लिए भी कह रही है लो इसमें शीट डालो, पानी डालो, चाय करके दो, बन निकाल के दो, मुझे खाने को दो। भाई सचमुच में तरस आता है उस लड़की को देखकर। फ्रेंड्स अब आ चुका है नासिक ट्रेन स्टेशन और बच्चे चाहे घर में ना पढ़े लेकिन ट्रेन में पढ़ लेंगे दिखावे के लिए, ये कहना चाह रही है। तो कहते हैं अब क्या करें, बोर हो रहे हैं Chalu Appi. एक पढ़ रही है नीचे बैठकर और एक ऊपर बैठ के चिप्स खा रहा है। वाह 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 वाह। ये देखो फ्रेंड्स इसका कंगा जिसकी वजह से हमें स्टेशन पे रोक लिया था। अगर कोई भी चीज़ नुकीली निडल वाली होती है तो वो ऑब्वियसली रोक ली जाती है, इतना सेंस तो पहले से होना चाहिए। अब अट्ठारह साल की हो गई है ये लड़की और इतनी सारी नॉलेज तो हो जानी चाहिए ना कि ऐसी चीज़ों को निकाल ले। इससे पहले भी ऐसा हुआ है कि पहले भी इस किसी चीज़ की वजह से इसके बैग को रोका गया था। अब हर स्टेशन बताते जा रही है क्योंकि कंटेंट शूट हो रहा है ना फ्रेंड्स। अब हमने ट्रेन को अपना घर बना लिया और हम कंटेंट शूट कर रहे हैं। फ्रेंड्स इट्स डिनर टाइम. मैंने क्या था ना, बस क्या करेंगे ये, खाएंगे सोएंगे खाएंगे सोएंगे शूट करेंगे। वो भी जो भी कुछ भी हो रहा होगा वो सब कुछ सब भर भर के भर भर के कंटेंट निकालेगी ये, क्योंकि इसको ये पूरा रास्ता जो पार करना है वो भी उसमें भी एक व्लॉग तो बना ही लेना है सफ़र ही सफ़र में। इसने मेरा सर खुजा खुजा के पूरे बाल ख़राब कर लिए। हाँ तुम तो कहीं के सुपर हीरो हो ना भाई, जो तुमने वैक्स वैक्स लगा के बड़े सेट कर रखे होंगे। इनका भाई समझ रखा है क्या, जैसे वो हर टाइम अपने बालों में हाथ फिराता रहता है, तुम्हारे बाल ही कहाँ हैं? <laughs> तुम्हें आराम नहीं मिला? मैं तुम्हारे हाथ को हाथ सर में ऐसा अपने हाथ को फिरा रही थी। हाँ आराम मिले तो पता नहीं मुझे क्यों नींद आ रही है। और अब इससे लड़ाई कर रही है कि अब हमारा जो जिस दिन हमारे फर्स्ट डे बात हुई थी उस डे को सेलिब्रेट करेंगे। तो वो कहता है नहीं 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 नहीं, अब अब कुछ नहीं है, शादी हो गई है। पहली बात क्या, दूसरी बात क्या, अब तो शादी हो गई, अब क्या सेलिब्रेट करना, अब सिर्फ बर्थडे और सिर्फ एनिवर्सरी सेलिब्रेट होगा, बाकी कुछ नहीं होगा। पहले तो तुम मुझे बहुत सब चीज़ों के लिए पैम्पर करते थे। तो कहता तुम्हारा पैम्पर सब जगह फेमस हो चुका है, ख़ास तौर से वहाँ पे जहाँ पे मैं रहता था, तुम सबको बताते थे मेरे बारे में। कहता जब मैं उनके साथ ही रहता रहता था, सब कुछ करूँगा। तो देखा Chalu Appi कहाँ कहाँ तक आपकी पहुँच है, आई I mean mean, कितनी दूर तक लोग आपके नखरों को, आपकी चोचलेबाजी को सब जानते हैं और ये भी जानते हैं कि आप कितने पानी में हो। छः सात साल का ये रिश्ता बता रही है। जब पहली बार बात हुई थी तो उसको हर साल इसने सेलिब्रेट करा है। फनी ने हाथ जुड़वा लिए भाई, अब कोई सेलिब्रेशन नहीं, ना मिलने का, ना फर्स्ट टाइम मिलने का, ना फर्स्ट टाइम बात करने का, कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ, और ना प्रपोज का, किसी भी चीज़ का नहीं। अब सिर्फ एनिवर्सरी सेलिब्रेट होगी और सिर्फ बर्थडे सेलिब्रेट होगा, समझ गए? अब हमारी शादी हो गई है। फनी ऐसा नहीं करो, क्योंकि तुम शादी से पहले वो दिन सेलिब्रेट करते थे ना, वो शादी से पहले की बात थी, अब शादी हो गई है, अब नहीं होगा। और ये शर्म नहीं आ रही, ये सारी चोचलेबाजी उन टीनेजर बच्चों के सामने हो रही है और अपनी मम्मी के सामने हो रही है। इतने बड़े तो बेशरम लोग हैं ये। ये दूसरों को ये सारी चीज़ें सिखा रही है, क्या तो उन बच्चों पर असर होगा, छोटे जो बहन भाई है ना, और क्या उस लड़के पे असर होगा। खैर वो तो दूसरे, उसको दूसरी जगह कंपार्टमेंट में भेज दिया, और क्या अपनी मम्मी के सामने ये सारी चीज़ें बोल रही, छी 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 छी, शर्म नहीं आ रही बिल्कुल भी इस औरत को। और तेरा स्पेशल फील कराना सारे सऊदी में फेमस हो गया, सब कहते थे भाई स्पेशल फील कराना भाई, मतलब वो भी लिटरली इसका मजाक उड़ाते थे, क्या बेवकूफ़ औरत है जो हर बात बात पे यही कहते रहते स्पेशल फील कराओ और जा करा के आओ उसको, मतलब वो भी चिढ़ने और किलसने लगे थे। लो भाई उन्होंने तो नाम तक भी रख दिया था चालू स्पेशल फील। आप सच में मैं उनको बताते थे कि हम आपसे क्या कह रहे हैं। अब आपको शर्म आ रही है अपने कर्मों पे, आपको तो अभी भी शर्म नहीं आ रही, अपनी माँ के सामने ये सब कुछ कर रही हो। लेकिन वो भी तो फनी स्पेशल डे था, क्योंकि हम अगर बात नहीं करते तो यहाँ तक बात नहीं होती। तो उसने कहा यहाँ तक बात हो गई है, शादी हो गई है, बात खत्म। तो अगर वो स्पेशल दिन है तो थोड़ा सा स्पेशल फील करा दो। ये नहीं होगा भाई रोज ला के दूंगा मैं, केक कटवाऊंगा, केक सेलिब्रेशन होगा, नहीं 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 चालू मैं ये सब नहीं करूँगा। अब चालू मैं तुम्हारे पंजों में नहीं फंसूंगा, अब मैं आज़ाद पंछी हूँ और अब तो मेरा रेस्टोरेंट भी खुल गया है, तो मैं अब तुम्हारे पे डिपेंडेंट नहीं हूँ, अब तो मैं कमा रहा हूँ। उसने तो बात की जड़ से ही ख़त्म कर दी है। कहता अब हम लोग, हम लोगों को बुढ़ापा आ गया है, अब हम ये सब नहीं करेंगे। अरे बाप रे, पहली बार फनी ने सच्ची बात बोली है। थर्टी फाइव प्लस हो गए तो बुढ़ापे की तरफ ही चल रहे हो, जवानी की तरफ नहीं जा रहे हो, और ना तुम निब्बा निब्बी हो, चौदह पंद्रह साल के बच्चे नहीं हो। जितना तुम मुझसे उम्मीद कर रही हो उतना मुझे दस बीस गुना उम्मीद कराने की उम्मीद भी रखना। ओ my God, threat दे रहा है, चैलेंज दे रहा है, क्या चक्कर है? आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने इनको कितना स्पेशल फील कराया है। आपको याद है ना बकरा ईद के टाइम पे हमने आपसे कहा था कि हम ये सब करेंगे, सेलिब्रेशन करेंगे, फ़नी के लिए एक सरप्राइज़ है, तो हम जाके ये लेकर आए थे जब हम भाई भाभी के घर से आ गए थे। और उसके बाद फिर हमने हंगामा खड़ा कर दिया और भाई भाभी से हमारी लड़ाई हो गई, मेरा मूड ख़राब हो गया। तो वो जो मैंने व्लॉग शूट करा था वो मैंने अपलोड नहीं करा क्योंकि मेरा मूड बहुत ज़्यादा ख़राब था। मैंने भाई भाभी के साथ बहुत ज़्यादा बदतमीजी करी थी और बहुत बड़ा तमाशा हुआ था सोसाइटी में। झूठ कितना बोल रही है, इसका मैंने व्लॉग भी नहीं डाला था क्योंकि मुझे ये नहीं पता था कि मैं ये व्लॉग के लिए कर रही हूँ। अच्छा भाई, हर चीज़ दिखाने वाली कितनी सांस ली, कितनी सांस छोड़ी, जिम की सीढ़ी चढ़ते हुए सीढ़ी उतरते हुए हर कुछ शूट करने वाली, इतना महंगा फ़ोन दिलाया अपने पति को स्पेशल फील कराने के लिए क्योंकि उसको स्पेशल फील कराना है। उसका पहली यहाँ पे बकरा ईद थी और उसका व्लॉग नहीं शूट करेगी भाई, झूठी मक्कार। इसलिए नहीं बनाया क्योंकि तूने इतना बड़ा हंगामा जो खड़ा किया था और फिर खुद के मूड में आग लगा दी और भाई भाभी के मूड में आग लगा दी और उनका त्यौहार बिगाड़ दिया और खुद का त्यौहार बिगाड़ लिया और जिसको स्पेशल फील कराने के लिए गई थी उसका भी त्यौहार बिगाड़ दिया, इसलिए तूने वो अपलोड नहीं करा। चल झूठी, झूठ बोल रही है कि नहीं हमने व्लॉग नहीं बनाया था इसके ऊपर, हमें ऐसे दिखाने के लिए व्लॉग नहीं बनाना था। और फिर क्या सरप्राइज प्लान कर दी थी कि हम ये फ़ोन केक के अंदर रख देते, फिर उनसे केक कटवाते और फिर उसके अंदर से फ़ोन निकलता उनके पसंद का, क्योंकि इनको ये फ़ोन चाहिए था। वाह फनी बाबू, तुम्हें हर कुछ चाहिए और बहुत कुछ चाहिए। इस फ़ोन की कीमत पता भी है? देख लो भाई, जो पहले फ़ोन दिलाया था उसकी भी प्राइस लिखा हुआ है और जो अब फ़ोन दिलाया है उसका भी प्राइस लिखा हुआ है। मैंने एक स्क्रीनशॉट लगाया, जरा प्लीज़ स्क्रीन की तरफ देखिए। ये फ़ोन मुझे बहुत पसंद था, इसको मुझे स्पेशल फील कराना था। बेचारी खुद से गई, खुद से लेकर आई, मुझे पता भी नहीं था ये मेरे लिए सरप्राइज प्लान कर रही है। मैंने कहा था ना कि पिज़्ज़ा मुझे हेल्प करेगी, फिर हमने रात को उसकी, हमने कहा था कि क्लिप भी लगाएंगे, तो वो सारी चीज़ें उसने शूट कर लिया था। लेकिन बेचारी का पचका हो गया गाइस, क्योंकि भाई भाभी से इतना बड़ा लफड़ा हुआ, इतना बड़ा पंगा हुआ कि उसके बाद इतना मूड ख़राब हो गया कि तीन चार दिन के लिए सीधा कोमा में चली गई। उसके लिए दिल से शुक्रिया, माशाल्लाह। इस अच्छी तो बहुत है ये, केयर बहुत करती है। अच्छा भाई, जब इतने महंगे महंगे गिफ्ट मिलेंगे तो फिर तो तारीफ अपने आप मुंह से निकलेगी, फूल की तरह से जड़ेगी। तो ये चार लोग यहाँ पे सो रहे हैं, मैं जा रहा हूँ नेक्स्ट कंपार्टमेंट में, यानी कि ये और जो लड़का है ना वो इनका एडिटर, वो शायद दूसरे कंपार्टमेंट में। यहाँ पे पिज़्ज़ा नान और इनकी अम्मी और चालू, ये चार ही सीट है यहाँ पे, तो इसलिए ये यहाँ पर सो रही है। चलो भाई मैं वहाँ जा रहा हूँ और ये लोग यहाँ पे सो रहे हैं। बेचारी से उठा भी नहीं जा रहा था, आज टाइम से दस मिनट पहले आ गए। होश में नहीं है, आंखें ही बता रही है कि बेचारी अभी तक ढंग से दिख भी नहीं रहा होगा आंखों में, ये कहती है ऐसे कैसे हो सकता है, दस मिनट पहले ही आ गए स्टेशन। ऐसे बेखबरी होकर सोई है कि पता है स्टेशन इतने बजे आता है तो अलार्म लगा लेना चाहिए था जिससे कि सारा सामान समेट ले, या फिर रात को ही सारा सामान समेट कर रख देना चाहिए था। ओए चार्जर, ओए ये सामान उठा लो, ओए सारा सामान उतर जाएगा आराम से। खुद भी पैनिक होती है और दूसरे को भी पैनिक करती है। फनी आप उठे नहीं हो, स्टेशन आ गया। और उस लड़के को कह दिया होगा एडिटर को, तुम ट्रेन से पहले उतर जाओ और तुम वहाँ जाके हमारी ट्रेन से उतरते हुए शूट करो, क्योंकि एक एक मोमेंट जो ना बताना पड़ता है। अब हम ट्रेन में चढ़ रहे हैं तो तुम ट्रेन में हमसे पहले खड़े हो जाओ, हमें चढ़ते हुए दिखाओ, फिर तुम ट्रेन से पहले बाहर निकल जाओ, हमें उतरते हुए दिखाओ। इतने पे भी जल्दबाजी हो रही है कि सामान कैसे उतारेंगे, इसको सूझ रही है भाई ऐसे टाइम पर भी। कमाल है यार ये लड़की, सॉरी सॉरी कमाल है यार ये औरत। अब भाई अम्मी की जीभ लपलपा गई ये चाय के लिए। कहती हैं मैं हमेशा व्लॉग में देखती हूँ जब तुम यहाँ पर आती हो ना, अब बेटा हमें चाय पिला दो, हम वो हमेशा तुम्हारे व्लॉग में देखते हैं वो चाय, जब तुम यहाँ रुक के एक जगह चाय पीती हो व्लॉग में वो चाय बहुत अच्छी दिखती है, हमें भी पिलाओ वो अच्छी वाली चाय। अब बैठ के उस जगह पर चाय पिला रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि चाय बनी हुई है मीठी, लेकिन इनको फीकी पीनी है। अगर ये फीकी पीते हैं तो उसमें पौना घंटा लगता है, और अगर ये मीठी चाय पी लेते हैं तो फिर हमारा पचका नहीं हो जाएगा। तो हमने लगा दिया वीडियो में कट और हमने वही चाय मीठी मंगाकर पी ली, ये कहकर कि फ्रेंड्स आ गई है चाय। नहीं तो क्या बोल रही थी, कहीं और से पी लेते हैं, अम्मी का तो सपना रह जाएगा यहाँ पे। सुबह ब्रेड बटर नहीं खा रहे, बोलने में भी शर्म आ रही है ना। ना खा लो, कैमरा कट करके जैसे ट्रेन में लेके खा लिया था ना, मना करते करते भी ऐसे यहाँ पर भी कह रही हो, बोलने में भी शर्म आती है, लेकिन जितना हो सके कट डाउन कर रहे हैं। ना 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 ना, तुम सारे कमेंट पढ़ती हो, सबके पॉडकास्ट सुनती हो, तुम्हें सबको पता है कि लोग तुम्हें किस किस तरह से नई नई चीज़ें बता रहे हैं। तुम्हारे खुद के सब्सक्राइबर तुम्हें कह रहे हैं कि तुम अपने खाने पीने पर ध्यान दो और अननेसेसरी मत खाओ अगर इतना मेहनत कर रही हो जिम में। और उस कमेंट को इसने लाइक हार्ट भी दिया था भाई, मैंने देखा था वो। और नान तुम्हें कैसा लग रहा था, तुम्हारा एक्सपीरियंस बताओ, तुम तो बहुत दिनों में आए हो। नहीं भाई वो तो बहुत बड़ा सेलिब्रिटी है, उसने बहुत दिनों बाद जो है ट्रेन में सफ़र किया है, तो उसका एक्सपीरियंस तो नोट करना तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ हाँ पूछो पूछो पूछो। वो कहता है इतना अच्छा लगा मुझे, इतना अच्छा लगा, मुझे लग रहा था कि ये ख़त्म ही नहीं होना चाहिए था ट्रेन का सफ़र। ये जो तुम बोल रहे हो ना, ये शानू भाई और हम बोलते थे हमेशा से कि ये सफ़र और लंबा हो जाए और ये सफ़र और हम इंजॉय कर पाएँ। हद है भाई, भाई ट्रेन है, तुम्हारा डेस्टिनेशन आ जाएगा तो तुम्हें उतरना तो पड़ेगा ही ना, उसमें भी तुम्हें बेफजूल की बातें करनी है। चलो भाई अब वो दूसरी जगह गए हैं क्या उसी जगह गाड़ी घुमा के उसी से चाय ले ली है। कहते हैं हम आज थोड़ा जल्दी आ गए हैं ना इसलिए चाय नहीं मिलेगी। उसको बिना शक्कर की चाय बनाने में आधा घंटा लग रहा था भाई, उसने तो फिर बेच ली चाय, भाई भाई चाय का बिजनेस कर लिया उसने। चलो हमें चाय मिल गई है बेटा और हमारा आना वसूल हो गया। ओह my God, अम्मी आप चाय पीने आई थी यहाँ पे सिर्फ और उसी में आपका आना वसूल हो गया, तो फिर यहीं से लौट जाओ वापस। और सबसे अच्छी तो फनी ये मिट्टी की खुशबू।
पिज़्ज़ा ने चाय नहीं पी है, लेकिन पिज़्ज़ा ने फिर भी मिट्टी की खुशबू ले ली है। पिज़्ज़ा अभी तक भी खुमार में बैठी है, बेचारी की नींद नहीं टूटी है तो वो सोई पड़ी है, नींद में ही है वो अभी तक। अम्मी को टिंट लगा रही है, जैसे खुद ने लगाया ना, मुंह धोया ना कुछ धोया, बिना मुंह धोए बिना ब्रश करे ऐसे ही चाय पी ली है, ऐसे ही टिंट लगा लिया और बस हो गई है। अनहाइजीनिक इतनी है कि बस इसको ना बिना ब्रश करे खाना पीना चाहिए। और हाँ, टिंट नहीं छूटना चाहिए, चाहे पाँच बजे जाऊँ मैं घर पे, लेकिन ये दिखाऊंगी कि देखो मैं कितनी फ्रेश लग रही हूँ। इसको लगता है सिर्फ टिंट लगाने से फ्रेश हो जाते हैं। वही टिंट ये अम्मी के होठों पे भी लगा रही है, फिर उस टिंट को वहाँ से छुटा के थोड़े से गालों पे भी ब्लश ऑन कर दिया, जिसका फनी मजाक भी उड़ा रहा था क्योंकि अम्मी को लगाना नहीं आ रहा था और वो बार बार मुँह इसके मुँह के सामने ला रही थी। तो एडिटर से कहती है देखिए अपनी वीडियो सोते हुए, मतलब उनके सोते हुए की वीडियो बना ली होगी, फिर उनको दिखा दी होगी और फाइनली वो पार्ट कट कर दिया, क्योंकि एडिटर ने कहा है ना हो सकता है एडिट उसने की हो तो अपना पार्ट ट्रिम कर दिया। ये लड़का भाई भाई मैं क्या बताऊं, पता नहीं कौन सी जॉब है इसकी, उस जॉब को नाम क्या देंगे, इस जॉब को क्या नाम दूं, उसको ये नहीं पता कि ये क्या कर रहा है एक्चुअली। ये मैनेजर है, एडिटर है और ये क्या है, मतलब किस चीज़ किसको पैसे दिए जा रहे हैं, घर के सारे काम करता है। डेफिनेटली जो काम ये उस लड़के से कराती थी जो पहले मैनेजर था वो इससे भी करा रही होगी और इससे ज़्यादा करा रही होगी, वो तो हमने देख ही लिया। ज़मीन पे बैठ के चॉकलेट बनाना, बॉक्सेस बनाना, पैकिंग कराना, फिर रेस्टोरेंट देखना खाली टाइम में, सब ऑलराउंडर बना दिया उसको और थोड़े से पैसों में ज़्यादा से ज़्यादा काम लिया जा रहा है। देखने वाली बात है कि ये घी खिचड़ी कितने दिन चलती है, क्योंकि कहते हैं ना ज़्यादा घी खिचड़ी होना भी अच्छी बात नहीं है। चलिए तो ये पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, ये यहाँ तक के पॉइंट्स मैं यहीं पर ही एंड करती हूँ। I hope आपको वीडियो पसंद आई और अपने पॉइंट ऑफ व्यू मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। कुछ मैंने इस अब तक के व्लॉग में मिस कर दिया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट पॉडकास्ट में, बाकी के कवर करते हैं। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।